आज हम आपके लिए ऐसी जानकारी लेके आए हैं कि आपको लगेगा कि हम कोई फिल्मी बातें कर रहे हैं। फिल्मी बातें क्यों? क्योंकि अगर आप मरने के बाद भी अगर फिर से जिंदा होना चाहते हैं तो उस फॉर्मूला पर शोध कार्य चल रहा है। अगर आपको इंटरेस्ट है, आपको लगता है कि आप स्वस्थ हैं और मरने के बाद जीना चाहते हैं, तो आपको खर्च करना होगा केवल डेढ़ करोड़ रुपए और 50 से 60 साल का इंतजार कर सकते हैं, तो आप जिंदा भी हो सकते हैं। आपको विश्वास नहीं आ रहा होगा तो देखिए हमारा ये स्पेशल रिपोर्ट।
कहते हैं जो इंसान जन्म लेता है आखिरकार उसकी मौत होती है। जीवन मरण का ये चक्र हमेशा जारी रहता है, यानी कि जो व्यक्ति जन्मा है, जो जीव जन्मा है, उसकी मौत निश्चित है। लेकिन कई सारी science फिक्शन पिक्चरों में आपने देखा होगा मशीनों के माध्यम से किस तरह इंसान जीवित हो जाता है, लेकिन आपको लगेगा कि वो तो सिर्फ फिल्में हैं। हॉलीवुड की फिल्में, चाहे वो कैप्टन अमेरिका हो या स्टार वॉर्स हो या कई सारे फिल्में जिसमें ये कॉन्सेप्ट है कि इंसान हजारों साल तक जिंदा रह सकता है, उसे किसी तरह फ्रीज करके जिंदा रखा जा सकता है। ये बात हम आपको इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अमेरिका में एक संशोधन चल रहा है। आप अगर science में विश्वास रखते हैं तो यकीन मानिए आपके लिए यह वीडियो बेहद दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि जिस प्रक्रिया से इंसान को जिंदा किया जा सकता है उसके ऊपर सीधे तौर पर अब संशोधन चालू हो गया है और उसका नाम है क्रियोनिक्स। वैज्ञानिक मानते हैं इस पद्धति से 50 या 70 साल में इंसानों को, यानी कि मृत इंसानों की जो body है उसे जिंदा किया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, आपको हम ये जो खबर बताने वाले हैं वो बेहद चौंकाने वाला है, लेकिन आपके लिए जानना जरूरी है क्योंकि स्कॉट्सडेल एरिजोना में एक कंपनी है alcore देखने में तो वो सामान्य कंपनी की ही तरह लगेगी, कोई संस्था की तरह लगेगी, लेकिन उसके अंदर जो स्टील के contener हैं उसके अंदर देख के alcore कंपनी ऐसे तो किसी भी सामान्य दिखने वाली कंपनी जैसी ही है, लेकिन जैसे ही कंपनी के मध्य में आप जाएंगे तो बड़े-बड़े स्टील के contener आपको नजर आएंगे, जिसमें लगभग 300 से अधिक डेड body प्रिजर्व करके रखी हुई है। साथ में उनके जो पेट एनिमल हैं वो भी रखे हुए हैं। यहाँ के वैज्ञानिकों का मानना है कि ये जो body है वो सुरक्षित है, उसके एक-एक अंग ठीक से काम कर रहा है, बस उनका दिल नहीं धड़कता। उनका मानना है कि एक दिन ऐसा आएगा कि जो लोग यहाँ मृत पड़े हैं उन्हें जिंदा कर दिया जाएगा, वो भी क्रियोनिक्स की मदद से, लिक्विड nitrozon की मदद से। ये जो आप स्टील के contener देख रहे हैं उसमें लगभग माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस जितनी ठंडी है, यानी अंटार्कटिका के किसी भी ठंडे प्रदेश से ज़्यादा, यानी माइनस एक सौ छियानवे डिग्री को यहाँ हमेशा बरकरार रखा जाता है और पावर बैकअप के लिए स्पेशल जनरेटर का उपयोग भी किया जाता है। किसी भी सूरत में यह कंटिन्यू चालू रहना चाहिए, वरना अंदर की body बिगड़ सकती है। इसमें दो प्रकार के body प्रिजर्व हैं, एक जिन्होंने अपनी पूरी body रखी है, तो दूसरा ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने केवल अपना सर प्रिजर्व करके रखा है। इन डॉक्टरों का मानना है कि body भी उसी तरह से प्रिजर्व रहेगी जैसे सर। सर के अंदर उनका दिमाग, उनकी मेमोरी और काम करने की जो क्षमता है वो भी बरकरार रहेगी। कहते हैं कि जब ये लोग जिंदा होंगे तो उनके चेहरे तो वही होंगे, लेकिन उनकी body आर्टिफिशियल रहेगी। उनका ब्रेन उसी तरह से काम करेगा जैसे किसी सामान्य व्यक्ति का। उनका आर्टिफिशियल हार्ट भी वैसे ही काम करेगा जैसे किसी सामान्य व्यक्ति की body में करता है। सबसे पहले हम आपको बता दें तो क्रियोनिक्स का ये फुल प्रूफ जो प्रोसेस है वो कैसे होता है और उसका खर्चा कितना है। alcore के संचालकों का कहना है कि ये पूरी body प्रिजर्व करने में लगभग दो लाख बीस हजार डॉलर का खर्च है, यानी कि एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए। और अगर खाली सर रखना है तो आपको अस्सी हजार डॉलर देने होंगे, यानी कि साठ से पैंसठ लाख रुपए तक। अभी यहाँ पर वेटिंग चल रहा है। वेटिंग यानी कि डॉक्टरों की एक टीम पूरी तरह से यहाँ तैनात होती है। अगर आप alcore में अपने आप को रजिस्टर करते हैं, पूरी कार्रवाई करने के बाद एक डॉक्टर की टीम 24 घंटे आप पर निगरानी रखती है। इसके बाद जब भी आपकी मरने की खबर आती है तो डॉक्टर की टीम वहाँ पहुँच जाती है। आपकी body पर क्रियोनिक्स की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी जाती है। नहीं, मरने के बाद तुरंत ही वह पेशेंट के घर पहुँच जाते हैं और body को अपने साथ ले आते हैं और पूरा जो प्रोसेस है वो शुरू कर देते हैं। सबसे पहले body में से खून निकाल लिया जाता है, साथ में एक एंटी फ्रीजिंग जो केमिकल है वो body में डाल दिया जाता है। इसके बाद body का जो तापमान है वो धीमे-धीमे कम किया जाता है। उसके बाद body को nitrozon से भरे सिलेंडर में डाल दिया जाता है और प्रिजर्व कर दिया जाता है, क्योंकि उनका मानना है कि अगर उसके अंदर ये लिक्विड नहीं डालेंगे तो body के अंदर जो पानी होता है वो क्रिस्टल की तरह हो जाएगा और वो टूट सकता है, जिससे body के ऑर्गन को भी नुकसान हो सकता है। इसलिए एंटी फ्रीजिंग केमिकल डालना ज़रूरी है। सबसे बड़ी बात यह है कि इन बड़े-बड़े सिलेंडरों में जिनकी भी body है बाहर उनकी तस्वीर भी है और परिवार चाहे तो उनकी समयांतर पर मुलाकात भी ले सकती है, कैसी स्थिति है उसका रिपोर्ट भी जान सकती है। ऐसे ही स्थिति में यहाँ कैलिफोर्निया की अनीता रिस्किन, इन्होंने अपने आप को यहाँ रजिस्टर करवाया था क्योंकि उन्हें कैंसर था। साथ में उनके पति भी अपनी पत्नी से बहुत प्यार करते थे, इसलिए उन्होंने भी अपने आप को alcore में रजिस्टर करवाया है। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ये कॉन्सेप्ट सफल होता है, अगर लोग वापस जिंदा होने लगते हैं, तो जिस तरह से हॉलीवुड की फिल्मों में बताया जाता है कि समस्या क्रिएट हो सकती है, एक निश्चित बहुत बड़ी समस्या क्रिएट हो सकती है, क्योंकि ये सामान्य लोगों के लिए नहीं है। फिर भी वैज्ञानिक जिस तरह से ये दावा कर रहे हैं या संशोधन कर रहे हैं, वो आने वाले दिनों में एक चमत्कार साबित हो सकता है। लेकिन सवाल ये होगा कि फिर जो अमीर तबके के लोग हैं वो कभी नहीं चाहेंगे कि वो मरे, या मरे भी तो वो जिंदा हो सकें। यानी अभी तो पूरी तरह से 50 से 70 साल लगेंगे इस पद्धति को डेवलप होने में। फिर भी जिस तरह से ये पूरा संशोधन चल रहा है वो काबिले तारीफ है। और साथ में ये कहते हैं कि कुदरत की जो नियम है उसको चुनौती देने वाले हैं। ऐसे तो इंसान हमेशा से कुदरत के नियमों को चुनौती देता आया है और इसके कारण कई बार संहार भी अलग-अलग प्रकार के हुए हैं। फिर भी इस तरह का पूरा संशोधन जरूर से भविष्य को एक नया आयाम दे सकता है।
हालांकि alcore का ये संशोधन कब सफल होगा ये तो कह नहीं सकते, लेकिन एक आस जरूर से जगी है। हमारे कार्यक्रम आपको कैसा लगा जरूर से कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कहिएगा और हम कौन से मुद्दे पर और अधिक वीडियो बनाएं जो आपको पसंद आए जरूर से हमें बताइएगा। साथ में आपको हमारा चैनल अगर आप यूट्यूब पर हमें देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, बेल आइकन दबाइए और शेयर करिए। और अगर आप Facebook पर हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक करिए और शेयर करिए। साथ ही में अपने मित्रों को भी बताएं कि किस तरह की जानकारी आपको चाहिए ताकि फीडबैक जो है वो हमको और बेहतर तरीके से मिल सके। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
એડવાન્સ ટેક્સ ચૂકવી કરીશું બચત અને વેગવંતુ બનાવીશું આપણું અમદાવાદ. અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન લઈને આવ્યું છે કરવેરામાં રિબેટ મેળવવાનો ઉત્તમ અવસર. બે હજાર એકવીસ બાવીસ સુધીનો સંપૂર્ણ ટેક્સ એટલે કે ટેક્સ, સેસ, વેરા, રેન્ટ, વ્યાજ વગેરે ભરી જે કરદાતાઓએ ટેક્સ નીલ કરેલ હોય તેવા કરદાતાઓને એએમસી દ્વારા તારીખ બાવીસ એપ્રિલ બે હજાર બાવીસથી એકવીસ મે બે હજાર બાવીસની સમય મર્યાદામાં ટેક્સની એડવાન્સ ચૂકવણી પર દસ ટકા રિબેટ, બાવીસ મે બે હજાર બાવીસથી એકવીસમી જૂન બે હજાર બાવીસની સમય મર્યાદામાં ટેક્સની એડવાન્સ ચૂકવણી પર નવ ટકા રિબેટ, બાવીસમી જૂન બે હજાર બાવીસથી એકવીસમી જુલાઈ બે હજાર બાવીસની સમય મર્યાદામાં ટેક્સની એડવાન્સ ચૂકવણી પર આઠ ટકા રિબેટ તેમજ ઓનલાઈન ટેક્સ ભરનારા કરદાતાઓને વધુ એક ટકા રિબેટ આપવામાં આવશે. તો ચાલો એડવાન્સ ટેક્સ ચૂકવીને હેરિટેજ સિટી અમદાવાદને હાઈટેક સિટી બનાવવામાં આપીએ આપણું પણ યોગદાન. અમદાવાદીઓની બચત સાથે અમદાવાદનો વિકાસ એ જ એએમસીનો પ્રયાસ.